Good morning students. Today is your English turn. So today I am presenting a new topic. My topic is animals name. Animals name means जानवरों के नाम। ओके, तो आज हम जानवरों के बारे में पढ़ेंगे कि कौन-कौन से एनिमल्स होते हैं। ओके, एनिमल्स आपने देखे होंगे आपके घर के आसपास, स्कूल के आसपास, आप कहीं घूमने जाते होंगे तो आपको काफ़ी सारे एनिमल देखने को मिलते होंगे। बट कई बार ऐसा होता है आपको कुछ एनिमल्स के नाम नहीं पता होंगे कि ये कौन सा एनिमल है। तो आज मैं आपको उन्हीं के बारे में बताती हूँ। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए नंबर वन पर है यहाँ पर C A T cat. Cat means बिल्ली। R A T rat, rat means चूहा। L I O N lion, lion means शेर। F O X fox, fox means लोमड़ी। E L E P H A N T elephant, elephant means हाथी। बच्चों ये आपको लग रहा होगा कि थोड़ी लॉन्ग स्पेलिंग है, तो जब आपको कोई भी स्पेलिंग रीड करने में, लर्न करने में प्रॉब्लम होती है क्योंकि वो लॉन्ग होती है, तो हम उसके क्या करते हैं, छोटे-छोटे पार्ट्स कर लेते हैं। देखिए E L E P H A N T, हमने क्या किया, इस स्पेलिंग के थ्री पार्ट कर लिए। E L E P H A N T elephant, elephant means हाथी। D O G dog, dog means कुत्ता। H O R S E horse, horse means घोड़ा। G O A T goat, goat means बकरी। ओके, आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह मैं इसको दोबारा से रिपीट करती हूँ। ओके, दोबारा से हम इसको रीड करते हैं। C A T cat, cat means बिल्ली। R A T rat, rat means चूहा। L I O N lion, lion means शेर। F O X fox, fox means लोमड़ी। E L E P H A N T elephant, elephant means हाथी। D O G dog, dog means कुत्ता। H O R S E horse, horse means घोड़ा। G O A T goat, goat means बकरी।
ओके स्टूडेंट्स, आपको ये स्पेलिंग्स इसी तरह से रीड करनी है, लर्न करनी है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक में इनको राइट करना है। ओके, यहाँ पर देखिए मैंने कुछ डॉट्स बनाए हैं, तो आपको क्या करना है, इन स्पेलिंग्स को यहाँ पर अगेन आपको रिपीट करना है, लिखना है। ठीक है, जैसे कि देखिए कैट के आगे कैट रिपीट करना है, रैट के आगे रैट रिपीट करना है। इसी सीरियल में आपको सारी स्पेलिंग इनके आगे रिपीट करनी है, लिखनी है। ओके, then उसके बाद मुझे चेक कराने के लिए भेजना है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट डे मिलते हैं न्यू टॉपिक के साथ। Okay, thank you.